सरकारी कर्मचारी आरएसएस में प्रतिभाग ले सकते हैं। केंद्र का ये निर्णय अभी कुछ ही दिन पहले आया है और उसके बाद मध्य प्रदेश हाईकोर्ट का जो अब फैसला आया है वो कांग्रेस के मुंह पर एक करारा तमाचा है, उनकी इमरजेंसी मानसिकता पर करारा तमाचा है। मध्य प्रदेश के हाईकोर्ट ने कहा है कि इस प्रकार का जो प्रतिबंध लगाया गया वो केवल और केवल उस समय की सरकार की विम्स एंड फैंसीज के आधार पर था और एक आरएसएस जैसी राष्ट्रवादी संगठन को एक प्रकार से प्रताड़ित करने की पूरी मानसिकता थी। जिस प्रकार से बिना कोई एविडेंस, बिना कोई सबूत के उनके ऊपर ये इस प्रकार का प्रतिबंध लगाया गया जिसमें कि सरकारी मुलाजिम उसको ज्वाइन नहीं कर सकते, उसमें काम नहीं कर सकते, उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। ये एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के द्वारा, ओएम के द्वारा किया गया और इसका कोई आधार नहीं था उसे सांप्रदायिक घोषित करने का, बल्कि आरएसएस तो एक राष्ट्रवादी, एक इंटरनेशनली रिनाउंड और एक बहुत ही कोवेटेड ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें लोग पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। आज ये जो फाइंडिंग आई है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की, ये करारा तमाचा और दिखाता है कि संविधान की बात करने वालों ने ही संविधान का सबसे बड़ा उल्लंघन किया और किसकी तानाशाही मानसिकता थी। राहुल गांधी संविधान की कॉपी लेकर इधर उधर मत भागिए, बताइए कि आपके पूर्वजों ने जो कुकृत्य किए उसके लिए वो आप माफी मांगेंगे। केवल वोट बैंक की राजनीति के चलते और तानाशाही मानसिकता दिखाते हुए आपने जिस प्रकार से आरएसएस जैसे संगठन को बदनाम करने के लिए और जिस प्रकार से उसे प्रताड़ित करने के लिए आपने हथकंडे अपनाए और आज भी अपनाते हो, उसके लिए आपको माफी मांगनी चाहिए।